नमस्कार दोस्तों, मैं Abhi Kumar आप लोग का स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Rangmanch and cinema tips में। ना पूछो मेरी मंजिल कहाँ है, ना पूछो मेरी मंजिल कहाँ है, अभी तो सफ़र का इरादा किया है। ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ना हारूंगा हौसला उम्र भर, ये किसी और से नहीं खुद से वादा किया है, खुद से वादा किया है, खुद से वादा किया है। तो दोस्तों मैं हाजिर हूं अपने न्यू वीडियो के साथ। लेकिन हाँ दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोग channel ko like, share, bell icon को प्रेस करना ना भूलिएगा। ये भाई की विनती है आप सब लोगों से। तो दोस्तों बिना देर किए हम लोग वीडियो को स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Abhi Kumar. दोस्तों अगर पूरे भारत में सर्वे किया जाए और लोगों से ये पूछा जाए कि आप अपना करियर किस फील्ड में, किस लाइन में बनाना चाहेंगे, तो हमको लगता है कि 50% लोग ऐसे होंगे जो कि हिंदी cinema में, हिंदी रंगमंच में ही अपना करियर बनाना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, चाहे वो बच्चे हों, चाहे वो बूढ़े हों, चाहे वो जवान हो। तो हम लोग को अगर हिंदी cinema में, हिंदी रंगमंच में करियर बनाना है, एक प्रोफेशनल एक्टर बनना है, तो एक acting ट्रेनिंग स्कूल की ज़रूरत पड़ेगी। जी हाँ दोस्तों, आज मैं उसी acting ट्रेनिंग स्कूल के बारे में आप सब लोगों से बात करने वाला हूँ। उस acting ट्रेनिंग स्कूल का नाम है bna, Bhartendu Natya academy. जी हाँ दोस्तों, Bharatendu Natya academy की स्थापना सन उन्नीस सौ पचहत्तर नाइनटीन सेवेंटी फाइव में भारतेंदु जी के यादगार में Uttar Pradesh शासन के अंतर्गत संस्कृति मंत्रालय द्वारा Lucknow में किया गया था। जी हाँ दोस्तों, Bharatendu Natya academy के संस्थापक श्री अमृतलाल नागर जी, श्री राज बिसारिया सर हैं। Bharatendu Natya academy का पहला बैच सन उन्नीस सौ छिहत्तर नाइनटीन सेवेंटी सिक्स में स्टार्ट किया गया था। जी हाँ, और हाँ, अगर आप तत्कालीन अपडेट जानना चाहेंगे Bharatendu Natya academy के बारे में, तो इस समय प्रेजेंट में Bharatendu Natya academy के चेयरमैन श्री रविशंकर खरे जी हैं। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों, ये तो हो गया bna के बारे में, लेकिन हाँ दोस्तों, मैं कुछ पूर्व चेयरमैन के भी नाम लेना चाहूँगा आप लोग के सामने, जैसे कि श्री अनुपम खेर जी, श्रीमती नादिरा बब्बर जी, श्री यशवंत निकोसे जी। इस तरह के दोस्तों बहुत सारे चेयरमैन bna के हुए। सबका नाम तो लेना पॉसिबल नहीं है, मैं माफ़ी चाहता हूँ, बस मैं इतने ही लोग का नाम ले रहा हूँ आप लोग के सामने। तो दोस्तों ये हो गया bna के बारे में। अब हम लोग जानेंगे कि bna में प्रवेश कैसे ले। जी हाँ दोस्तों, जो कि हम लोग के लिए सबसे महत्वपूर्ण है। bna में प्रवेश लेने के लिए सबसे पहले हम लोग का स्नातक डिग्री कंप्लीट होना चाहिए, कम से कम दस नाटकों में अभिनय का अनुभव होना चाहिए, दो नाटकों में निर्देशन का अनुभव होना चाहिए और साथ में बैक स्टेज का भी अनुभव होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, तभी हम लोग bna के फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, अप्लाई करने के बाद चयन प्रक्रिया के अंतर्गत हम लोग को एक लिखित रिटेन देना पड़ता है और एक ऑडिशन देना पड़ता है, तब जाके bna का चयन प्रक्रिया पूर्ण होता है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद bna हम लोग को दो साल का नाट्य विधा से डिप्लोमा कोर्स प्रदान करती है। उस कोर्स के अंतर्गत हम लोग को light, costume, makeup, direction, cinematic design, voice and speech की क्लास, acting, इस तरह के दोस्तों बहुत सारे क्लास ली जाती है, सिखाई जाती है। और इसी कोर्स के दरमियान हम लोग को लास्ट ईयर में, सेकेंड ईयर में हम लोग को जो है Satyajit Ray film and television institute Kolkata से, जी हाँ दोस्तों, Satyajit Ray film and television institute Kolkata से film एंड टेलीविज़न का कोर्स कराती है। जी हाँ दोस्तों, इतने सारे कोर्स कराने के साथ में हम लोग को bna ऐसी सारी सुविधा भी प्रदान करती है जो कि बहुत ही सराहनीय माना जाता है। जैसे कि हम लोग को फ्री में हॉस्टल प्रदान करती है, फ्री में लाइब्रेरी प्रदान करती है, फ्री में नाट्य प्रस्तुति के लिए वातानुकूलित प्रेक्षागृह प्रदान करती है। इस तरह के बहुत सारे ऐसी सुविधा प्रदान करती है जो कि हमेशा बहुत पहले से ही बहुत ही सराहनीय माना जाता है। और साथ में चौबीस रुपये पर मंथ का स्कॉलरशिप भी प्रदान करती है। जी हाँ दोस्तों, इतने सारे सुविधा का हम लोग हम लोग से फीस कितना लेती है bna? मात्र आपका पूरे दो साल का सत्रह से बीस हज़ार रुपये लेती है दोस्तों। जी हाँ, सोचिए कितने कम फीस में हम लोग कितने कोर्स को कर पा रहे हैं। हमको तो नहीं लगता है कि पूरे भारत में इससे सस्ता कोई acting ट्रेनिंग स्कूल होगा। जी हाँ दोस्तों, तो आप भी देर ना कीजिए, bna के फॉर्म को अप्लाई कीजिए और अपने acting करियर को निखारिए। जी हाँ दोस्तों, और हाँ, आप bna का फॉर्म डायरेक्ट जाकर bna ले सकते हैं, नहीं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ से आप B N, bna का फॉर्म को प्राप्त कर सकते हैं और बहुत सारी जानकारी bna के बारे में ले सकते हैं। और दोस्तों, इसके साथ-साथ मैं कुछ पूर्व छात्र के भी नाम लेना चाहूँगा आप लोग के सामने, जैसे कि श्री राजपाल यादव जी, श्री नवाजुद्दीन सिद्दीकी जी, श्री जगत रावत जी, श्री अनुपम श्याम जी। इस तरह के दोस्तों बहुत सारे छात्र bna से निकले हैं, हिंदी रंगमंच में, हिंदी cinema में अपने करियर को बनाए हैं और अपने नाम को, bna के नाम को रोशन कर रहे हैं। तो दोस्तों आप भी देर ना कीजिए, bna के फॉर्म को अप्लाई कीजिए, अपने acting करियर को निखारिए और हिंदी रंगमंच में, हिंदी cinema में, हिंदी टेलीविज़न में आगे बढ़िए। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मैं फिर मिलूँगा अपने अगले वीडियो में। नमस्कार।